नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल प्यारे किसान भाइयों, हमारे किसान देश की शान। किसान भाइयों, आज का जो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहले हमने एक तिल का वीडियो बनाया था, आज ऑन स्पॉट किसान के फील्ड में पहुंच करके और तिल की खेती के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। किसान भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सबसे पहले उनसे मुलाकात करते हैं। नमस्कार जी, राम राम।
राम राम जी, राम राम।
सबसे पहले Kisaanpathshala चैनल में आपका बहुत ही स्वागत।
आपका भी बहुत स्वागत, आपका भी बहुत अभिनंदन।
दर्शकों को सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
तो दर्शकों, मेरा नाम हनुमान है और गांव मेरा बोलावाली है, तहसील संगरिया है और जिला हनुमानगढ़ है। अरे
हनुमान हनुमानगढ़ राजस्थान से बोल रहे हैं किसान भाइयों।
हाँ जी, तो ये जो मेरा खेत है ये नाथवाना गांव चक तीन डीएलपी मोगे में पड़ता है।
तो अपना थोड़ा सा मोबाइल नंबर बता दें किसान भाइयों।
मेरा मोबाइल नंबर है जी चौरानवे एक सौ छियालीस और बावन पाँच सौ अट्ठाईस। पुनः मैं एक बार सभी दर्शकों से निवेदन है कि मेरा नंबर आप फिर नोट कर लें, चौरानवे एक सौ छियालीस बावन पाँच सौ अट्ठाईस।
तो किसान हाँ बता दो। तो किसान भाइयों, खरीफ का समय चल रहा है और आज अपने तिल की खेती के बारे में बात कर रहे हैं। किसान भाइयों, तिल की खेती के बारे में चर्चा करनी जरूरी है क्योंकि थोड़ा सा क्रॉपिंग पैटर्न चेंज हो जाए। हम एक ही एक फसल लेते हैं लगातार, या बीटी कॉटन है या कोई हमारे पास ग्वार है, अन्य कोई विकल्प नहीं है। तो एक नए विकल्प के रूप में जो तिल की खेती है हम अपना सकते हैं। तो हनुमान जी, सबसे पहले ये बताओ भी तिल की खेती आप कितने समय से कर रहे हो?
साहब, मेरे को ये तिल की खेती करते हुए लगभग पच्चीस साल हो गए, पच्चीस वर्ष हो गए तिल की खेती करते करते, और इसमें मेरा इतना रुझान बढ़ गया है कि मैं अब ज़्यादातर मेरे खेत में तिल की खेती करना चाहता हूँ और और खेती से मुझे थोड़ी सी थोड़ी सी एलर्जी हो रही है।
पच्चीस साल। तो किसान भाइयों, तिल की खेती हमारे लिए बहुत अच्छी होती है। इसकी कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन बहुत कम आती है, खर्चा बहुत कम है, बीमारियां भी कम आती है, लेकिन थोड़ी सी phylody बीमारी आती है। साथ साथ में किसान भाइयों इसके बाजार भाव भी बहुत अच्छे मिलते हैं। <clears throat> तो हनुमान जी, हमें ये बताएं सबसे पहले, आपने जो अपने ये तिल का खेत देख पा रहे हैं, तो इसमें आपने बुआई कब की थी?
हाँ जी, इसकी बुआई मैंने दस जून की की थी।
दस जून के आसपास आपने इसकी बुआई की थी।
हाँ, दस जून की बिजाई करी थी। ये ए, किसान दर्शकों, ये पौधा देख लो जिसको अब फल से ये भरा है, शायद आपको दिखाई देता होगा।
हम्म
तो ये पौधा है।
ये थोड़ा सा इधर दिखाएं, ये देखो आप, इसके अंदर पूरे पॉट्स हैं, जो फलियां हैं वो पूरी बनी हुई है तिल के अंदर है जो ये अपने देख।
हाँ, अब इसमें मौके पर कोई जैसे बीमारी नजर नहीं आ रही है।
<clears throat> थोड़ा सा ये बताएँ हनुमान जी, बीज कितना आपने डाला?
इसमें बीज जी मैंने 500 ग्राम पर बीघे के हिसाब से डाला है 500 आधा किलो, यानी 500 ग्राम बीज डालता हूँ मैं भी, एक बीघे में 500 ग्राम बीज डालता हूँ।
500 ग्राम एक बीघे में।
और ये भी बीज ज़्यादा है मतलब उससे भी थोड़ा 100 ग्राम और कम डालना चाहिए।
400 ग्राम तक भी काम चल सकता है।
हाँ 400 ग्राम से कम।
पौधे जितने खेत में ज़्यादा होंगे तो उत्पादन कम होगा।
हाँ हाँ ज़्यादा जी अगर ये पौधे ज़्यादा हो गए तो उत्पादन घट जाएगा।
जो साइंटिस्टों ने दूरी निर्धारित की है, लाइन से लाइन की दूरी है जो अपने को है 30 सेंटीमीटर रखनी है, लगभग एक फीट के आसपास।
हाँ एक फुट के।
आपने ये कितनी पाड़ा जो रखा है?
ये
हाँ, जो 30 सेंटीमीटर के आसपास ये बता रहे हैं, जो सरसों वाला पाड़ा एक फुट के आसपास आपने जो दूरी रखी है,
हाँ एक एक फुट हाँ ये थोड़ा सवा फुट होना चाहिए एक फुट है।
एक फुट है, लाइन से लाइन की दूरी 30 सेंटीमीटर बता रहे हैं किसान भाइयों।
हाँ हाँ हम्म।
और थोड़ा सा बताएँ, शुरुआत के अंदर आपने इसमें कोई fertilizer वगैरह दिया हो?
ना ये फाइट कोई मैंने खाद इसके अंदर शुरुआत में नहीं दी। जब इसकी हाइट एक फुट हो गई थी और बरसात आई उस टाइम में मैंने 20 किलो पर बीघे के हिसाब से इसमें यूरिया डाला था और उसके बाद में ए, कोई खाद नहीं डाली।
हम्म। और जमीन जैसे आपने बुआई करने से पहले जमीन जब तैयार कर दी तो कोई गोबर की खाद वगैरह आपने डाला हो?
हाँ उस टाइम मैंने दो ट्राली पर बीघे के हिसाब से इसमें गोबर की खाद ज़रूर डाली थी।
और किसान भाइयों, जो जमीन के अंदर फंगस वाली बीमारी आती है उनसे बचने के लिए ये जो है ट्राइकोडर्मा का प्रयोग करते हैं। ट्राइकोडर्मा के बारे में बताइए थोड़ा सा, कैसे प्रयोग करते हो?
मैं मेरे खेत में जैसे अपने घर से मेरे साहिवाल गायों की डेयरी है तो गायों का गोबर की एक ट्राली भरकर लिया कर और हाँ सड़ा पुराना गोबर जो पुराना हो जाता है ना, उस गोबर को एक ट्राली लिया कर और खेत में पेड़ के नीचे ट्राली को उतार देता हूँ।
हम्म। पुराना गोबर है जो सड़ा गड़ा,
और उस बाद में मैं एक ट्राली में लगभग चालीस क्विंटल गोबर होता है तो उसमें दस किलो ट्राइकोडर्मा मिलाकर और हफ़्ते, चार हफ़्ते तक उसको मैं हर हफ़्ते उसको बदलता रहता हूँ और थोड़ा पानी नमी बनाए रखता हूँ।
थोड़ा पानी डालते रहते हो। हम्म।
उसके बाद में जब सारे खेत में मैं बिजाई करता हूँ तो एक क्विंटल पर बीघे के हिसाब से बिखेर कर और फिर कल्टीवेटर से उसकी बुआई करके और फिर बिजाई करते हूँ। तो ये मेरा 20 साल से प्रैक्टिकल है कि मैं भूमि उपचार करके ही बिजाई करता हूँ।
किसान भाई पिछले 25 सालों से तिल की खेती कर रहे हैं। हनुमान जी थोड़ा सा ये बताएं भी आप सिंचाई इसमें कितनी करते हो तिल में?
अब ये जो मौके पर फ़सल खड़ी है,
पहली सिंचाई के बारे में बताओ, कितने दिनों में करते हो?
अगर ये जो मैं फ़सल की बुआई करी है तो इसमें कोई सिंचाई नहीं करी। पहले ये जो बरसात हो गई थी इस बार जल्दी जून में तो बरसात से बिजाई कर दी। उसके बाद में लगातार बरसात आती रही तो मैंने इसकी सिंचाई फिर नहीं की। अब मैंने आज से 20 दिन पहले इसमें मात्र नहर का एक पानी लगाया है और अब मेरी उम्मीद है इसको पानी की ज़रूरत भी नहीं है। अगर बरसात हो तो बगैर नहर के पानी के भी ये तिल की खेती की जा सकती है। अगर बरसात बिल्कुल भी ना हो तो ये पलेवा समेत तीन पानी में ये अच्छा उत्पादन देती है, तीन पानी चाहिए इसको।
किसान भाइयों, ये अपने एक <clears throat> तिल का प्लांट देख रहे हैं, इसमें देखो टिलर कितने निकले हुए हैं, बहुत अच्छी वैरायटी है। वैरायटी के बारे में थोड़ा सा किसान भाइयों अपने बात करते हैं हनुमान जी से। वैरायटी बताओ कौन सी है?
ये वैरायटी है, इसका नाम है तीन सौ इक्यावन।
किसान भाइयों, ये है जो आर टी तीन सौ इक्यावन है वैरायटी, बहुत अच्छी वैरायटी है और phylody के अंदर भी रेजिस्टेंट है, इसमें जो बीमारी है वो कम आती है इस तरीके से है। किसान भाइयों, जो मुख्य बात है इसके अंदर तिल के अंदर यदि हम सीड रेट ज़्यादा रखते हैं, बीज दर, तो उत्पादन अच्छा नहीं मिलेगा, टिल्लर इतने ज़्यादा नहीं निकलेंगे। तो किसान भाइयों, अपने हनुमान जी से आगे इसकी कीड़े और बीमारियों के बारे में चर्चा करते हैं, थोड़े से आगे साथ में फील्ड विजिट भी कर लेते हैं। बहुत अच्छा है जो फील्ड खड़ा है तिल का, अपने देख पा रहे हैं। तो ये अपने तिल की खेती थी किसान भाइयों, इसके अंदर है जो खर्चा बहुत ही कम आता है और उत्पादन हमें बहुत अच्छा मिलता है। तो हनुमान जी से बात करते हैं। हनुमान जी, आप ये हमें बताओ भी आपने इसके अंदर जो स्प्रे है वो कौन कौन सा किया था
जी? इसमें सबसे पहले जब बिजाई का लगभग इसको एक महीना हो गया था, उस टाइम मैंने मोनोक्रोट क्रोटोफास दवाई की इसमें स्प्रे की थी।
शुरुआत में सबसे पहले?
इसमें अकेली इसके पत्ते में हरी सुंडी सी पड़ जाती है और अपने उस पत्ते को इकट्ठा कर लेती है, फिर उस तिल की बढ़वार रुक जाती है,
अकेली हम्म। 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 लीफ फोल्डर बोलते हैं उसको हमारी भाषा में, पत्ती को फोल्ड कर लेती हो।
फोल्ड कर लेती है। वो स्प्रे की थी, ये ठीक हो गई।
हम्म।
उसके बाद में इनकी हाइट कुछ काफ़ी बड़ी होगी, डेढ़ फुट के करीब हो गई, इसमें कोई कोई फूल दे, दिखाई देने लग गए।
हम्म।
उस समय मैंने रोगर और फेनवाल दवाई की स्प्रे की, की थी। तो रोगर ये मच्छर वगैरह को मार देती है और ये जो इसमें सुंडी पड़ती है उसको ये फेनवाल कंट्रोल कर लेती है।
हम्म।
अच्छा जी, तो
और जो phylody बीमारी आती है, जैसे इस तरीके से पौधे हैं जो बुझ बन जाते हैं, कोई एक आधा पौधा आपके खेत में दिख रहा है, बाकी नहीं है, तो इसमें कोई फंगीसाइड का स्प्रे किया हुआ आपने?
फंगीसाइड का स्प्रे मैंने ये किया था, जो हमारे घर में छाछ होती है वो छाछ को एक मटके में इकट्ठी कर लेता हूँ और उसमें दो चार जो लोहे की कील डाल दी और एक तांबे का बर्तन डाल दिया, और जब वो लगभग बीस दिन महीना पुरानी हो जाती है तो वो सौ लीटर पानी के अंदर मात्र तीन लीटर वो छाछ मिला के और मैंने स्प्रे किया था और इसमें phylody बीमारी ना के मात्र है।
हम्म। कितने दिन रखते हो उसको?
उसको लगभग एक महीना, एक महीने,
एक एक स्प्रे आप बता रहे बीच में कासुगा माइसिन तीन परसेंट आती है, अकेली की थी?
हाँ कासो वो करी थी अकेली।
कासुगा माइसिन किसान भाई बहुत ही अच्छा है जो सिस्टमिक फंजीसाइड है और इसको phylody को रोकता भी है, पूरे सिस्टम में चला जाता है। क्योंकि ये जो phylody बीमारी अपने देखते हैं किसान भाइयों, ये माइकोप्लाज्मा के कारण होती है, अमाइलोज के कारण, बैक्टीरिया और वायरस के बीच की एक कड़ी होती है। इस बीमारी ज़्यादा होने के कारण है किसान भाई है इसको है जो तिल को है कम बिजाई करते हैं बीमारी से डरते हुए। तो बहुत अच्छा फील्ड है किसान भाइयों।
ये ये प्लांट है,
हम्म।
ये तिल का प्लांट है। इसके ऊपर अब आप किसान साथियों ये फल देख लेना, अब लगभग इसके डेढ़ फुट लंबाई है फल की, और ये मेरा आइडिया है भी ये दो फुट हो जाएगी, आधा फुट और चला जाएगा, चली जाएगा।
हम्म। तो जब इसकी फ़सल पक जाती है तो पौधों की छंटनी करते हो क्या आप?
हाँ, मैं जब मैं कटाई करता हूँ ना तो का, का खेत में काम खुद मैं आप करता हूँ, आप करता हूँ तो जो मेरे पसंद के पौधे होते हैं उन पौधों को काट कर अलग करके और पुनः मैं मेरा बीज तैयार कर लेता हूँ।
हम्म। हम्म।
और कोई किसान भाई अगर तिल की खेती करने चाहे तो मैं उनकी हेल्प भी करता हूँ, बीज भी देने की कोशिश करता हूँ भी मेरे भाई ज़्यादा से ज़्यादा तिल बीजें और जैसे मैं इनसे आमदनी उठाता हूँ ऐसे सभी भाई उठाएं। क्यों कि जब दूसरी फसल लेते हैं, जैसे नरमा है या दूसरी फसल लेते हैं, तो उसमें ये खर्चा अधिक आता है और आमदनी कम होती है, कम होती है।
कम होती है। तो किसान भाइयों, हनुमान जी का कहना था कि ये मदद के लिए तैयार रहते हैं किसान भाइयों की।
तो
कोई इनसे जो तिल का बीज लेना चाहे तो ये बीज भी है जो उपलब्ध करवा देते हैं। ये अपने पौधे देख रहे हैं, इसमें भी टिलर अच्छा है, अभी ये ग्रोथ कर रहा है। तो स्प्रे के बारे में बताया वो हनुमान जी, आप इसमें कह रहे थे एक हज़ार लीटर की टंकी बनी हुई है, मैं स्प्रे ढोलकी से करता हूँ।
हाँ, बस जो स्प्रे है ना वो मैं तिलों में मेरे हाथ से ढोलकी से करता हूँ, क्योंकि जो जो आनंद ढोलकी से आता है ना वो टंकी से गन से नहीं आता।
नहीं, ढोलकी से स्प्रे बढ़िया होती है, पत्तों के नीचे भी ऊपर भी, कोई पौधा बीमार है।
भी ढोलकी से क्या है, क्या है कि जैसे गन चलती है और रुक नहीं सकती और वो मर्जी आवे वहां पर दवाई डालती है, लेकिन जो ढोलकी से स्प्रे करता हूँ नहीं तो मैं देखता हूँ ये बूटे पर बीमारी है और ये उदास है, वहाँ थोड़ा सा पैर रोक लेता हूँ, और जहाँ ऐसे लगता है भी यहाँ बीमारी नहीं है तो मैं स्पीड से चलता हूँ।
हम्म।
तो मैं ये बहुत ज़्यादा खुश हूँ ढोलकी से स्प्रे करके।
जो पौधा आपको बीमार लगता है उसको अच्छी तरह से नहलाते हो, जड़ों में भी दवाई डाल देते हो जिससे उसकी बीमारियां हैं वो खत्म हो जाती है।
अच्छी हाँ, बीमारी खत्म हो जाती है।
तो थोड़ा सा इसके जो हनुमान जी ये बताएं भी इसका उत्पादन लगभग इतने सालों से कर रहे, एवरेज क्या आ जाती है?
देखो, इसकी हर साल एवरेज एक जैसी नहीं आती, क्योंकि ये मौसम पर निर्भर होती है हर एक खेती पर। इसके जो अब जो प्लांट में हम खड़े हैं तो मेरा जो पीछे 20 साल का अनुभव है ये बताता है भी ये चार और साढ़े चार क्विंटल पर बीघा का होगा।
हम्म। हम्म।
और पहले भी मैंने चार साढ़े चार क्विंटल पर बीघे का तिल का उत्पादन किया है, निकाला है, तोला है, बेचा है। तो ये बात करते हैं भाव की, तो मैंने आज तक कभी दस हज़ार रुपये पर क्विंटल से कम भाव में तिल नहीं बेचे, दस हज़ार से कम इसका।
पिछली बार बताओ क्या भाव रहा, क्या झाड़ रहा?
पिछले साल पिछले साल इसका भाव था सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये।
अच्छा।
और अब किसान बोली पर तो किसान भाइयों, अब बात आप समझ लो कि जब सोलह हज़ार रुपये एक क्विंटल का मिलेगा तो चार क्विंटल के कितने पैसे होंगे?
बोली पर बेचा क्या बोली पर? हम्म।
आप थोड़ा सा हिसाब लगा लो।
खर्चा बहुत कम है।
और खर्चे के बारे में पूछो तो मैं इनका स्प्रे का खर्चा मानता हूँ एक हज़ार रुपये।
हम्म।
और एक हज़ार रुपये पर बीघा का इसका खर्चा मानता हूँ लेबर।
हम्म।
और एक हज़ार रुपये अन्य मान लो तो इसका आप बड़े शौक से खुला खर्चा करोगे ना तो इसका खर्चा आएगा तो मात्र तीन हज़ार रुपये।
हम्म। पैंतीस सौ रुपये मान सकते हैं अपने।
पैंतीस सौ रुपये मान लो, चार हज़ार मान लो।
हम्म।
अब चौंसठ में चार हज़ार गए, अब मगर अब बाद में लगा लो भी पीछे कितने रह गए। फिर अब आगे की बात सुनो, जो तिल की ये फ़सल है, ज़मीन से जो शक्ति लेती है, उससे ज़्यादा ज़मीन पर छोड़कर चला जाता है।
पत्तियाँ जो इसकी गिरती है ज़मीन में,
हाँ अब कैसे कि जब अब आप इस प्लांट में जितने पौधा देख रहा हो, इसके कितने पत्ते हैं तो इसका काटने का समय और तरीका क्या है कि प्लांट में देख लो कि इसके पौधे के ऊपर डंठ रह जाएँगे और एक भी पत्ता नहीं होगा।
पत्ती नीचे ज़मीन में गिरे।
सारी पत्ती ज़मीन पे गिर गई तो आप ये सोच लो कि ये मतलब अब काटने के लिए तैयार है तो इसको काट कर
किसान भाई बहुत ही फ़ायदेमंद है तिल की खेती। हनुमान राम जी बता रहे हैं कि जो अपने पत्तियाँ इसकी नीचे गिरेगी तो किसान भाइयों जैसे ही ज़मीन के अंदर ये डीकम्पोज होगी तो पोटास इसके अंदर बहुत ही अच्छा मिलेगा और ज़मीन है हमारी उसमें ऑर्गेनिक मैटर जाएगा, जिससे हमारी ज़मीन की उर्वरा शक्ति बनी रहेगी और ये ज़्यादातर पोषक तत्व है, ज़मीन से ज़्यादा नहीं खींचते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा फ़ायदा है तिल की खेती से। थोड़े एरिए में आप इसकी शुरुआत कर सकते हो धीरे धीरे इसको बढ़ा भी सकते हो, जिससे हमारा क्रॉपिंग पैटर्न चेंज होगा। और हनुमान जी बता रहे हैं कि बीज उपलब्ध करा देते हैं, यदि कोई जानकारी लेना चाहते तो उनसे फ़ोन से भी संपर्क कर सकते हैं, कोई बीमारी के बारे में या कोई अन्य जानकारी तिल के बारे में लेना चाहते
अगर 20-30 किलोमीटर 50 किलोमीटर नज़दीक कोई किसान हो तो मैं खुद उसके खेत में भी मेरे खर्चे से जाकर उसको राय दे सकता हूँ।
बहुत अच्छी बात है किसान भाई, किसानों की मदद के लिए तैयार भी रहते हैं। और थोड़ा सा बताएँ भी, आप इतनी अच्छी खेती कर रहे हो तो कोई आपको विभाग से या कहीं से कोई आपको जो पुरस्कार मिला हो या प्रशस्ति पत्र मिला हो?
ये जैसे हमारे हनुमानगढ़ जिला लगता है, हनुमानगढ़ जिला में जो आत्मा योजना में जो डॉक्टर है, जो वैज्ञानिक है, वो खेत में आए थे मेरे खेत में आज से तीन साल पहले और उन्होंने तिल की मेरे खेती देखकर मुझे इनाम भी दिया था और सम्मानित किया था और प्रशंसा पत्र भी मुझे दिया था, मिला हुआ है। तो इस तिल की खेती में मुझे दो तीन बारी सरकार ने आ, मैं केंद्र सरकार से भी सम्मानित हूँ और राज्य सरकार से भी सम्मानित हूँ और जिला स्तर भी पर भी सम्मानित हूँ।
केंद्र सरकार से भी आप सम्मानित हो। तो किसान भाइयों, बहुत ही अच्छी खेती करते हैं, ये तिल की खेती के बारे में बात कर रहे थे अपने। तो किसान भाइयों, ये हमारे साथ किसान जुड़े हुए थे हनुमानगढ़ राजस्थान से। हनुमाना राम जी बहुत ही प्रगतिशील काश्तकार है, खुद सारे काम करते हैं, अच्छी मेहनत करते हैं, दूसरे किसान भाइयों के लिए एक तरह से इनोवेटर का काम करते हैं, यूनिक किसान है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाएं ताकि इस नई जानकारी को हम दूसरे किसानों तक पहुंचा सकें, ताकि उनका जीवन स्तर अच्छा हो।
और बोलो।
हमारे देश की जब जीडीपी अच्छी होती है तो हमारा विश्व में नाम होता है देश का। जीडीपी में योगदान जब किसानों का होता है तो किसान भाइयों देश तरक्की करता है। इसी तरीके से उनका किसानों का जो परिवार है वो अच्छा हो जाता है और किसान खुशहाल होता है। हमारा जो उद्देश्य होता है किसान ज़्यादा से ज़्यादा खेती के अंदर आत्मनिर्भर बने और जो नई टेक्नोलॉजी है किसानों के पास तुरंत पहुंचे, जिससे खेती बाड़ी में वो उस तकनीक को अपना सके और उनका जीवन स्तर है वो अच्छा हो सके।
तो किसान भाइयों, ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद है कोई पैसे कमाना नहीं है। हाँ। वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि ज्ञान बांटने से घटता नहीं है, वो बढ़ता है। तो मैं ये सोचता हूँ कि मैं जो जानता हूँ नहीं वो सभी भाइयों को सिखाऊं, और जो मैं मुनाफा कमा रहे हूँ वो हरियाणा हरियाणा, पंजाब, राजस्थान सभी स्टेटों के किसान हैं, फ़ायदा उठाएं और आत्मनिर्भर हो और अपने घर को खुशहाल बनाए।
दूसरे किसान भी मंग।
मैंने मेरी अखबार में कई बार फोटो आ, फोटो आ चुकी चुकी है कि भी हनुमाना राम जी लाखों रुपए तिलों की खेती से कमाता है, और वो वास्तव में फोटो सही है, मैं पैसे कमाता भी हूँ इन तिलों से।
तो बहुत बहुत धन्यवाद हनुमान राम जी, राम राम जी।
बहुत बहुत
तो राम राम किसान भाइयों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए।
यो।